हम वैलिडिटी ऑफ Qualitative Data की गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं उस पॉइंट से जिस पे हमने पिछले मॉड्यूल को एंड किया था। एक और अहम करेक्टरिस्टिक जो है वो कंफर्मेबिलिटी है। कंफर्मेबिलिटी को अगर आप कंपैरेटिव टर्म में समझना चाहें क्वांटिटेटिव डेटा के साथ कंपेयर करके, तो इससे मुराद ऑब्जेक्टिविटी है जो लफ्ज़ वहाँ हम यूज़ करते हैं। इसका मतलब सिर्फ ये इंश्योर करना है कि जो रिसर्चर बायस है वो किसी तरीके से आपके डेटा को इन्फ्लुएंस ना करती हो। अच्छा, रिसर्चर बायस से मुराद ये है कि Qualitative Data किसी भी नौइयत का हो, ये बात हमेशा से मौजूद रह सकती है कि मैं उसको इंटरप्रेट करते वक्त एज ए रिसर्चर उसके वो वाले माने भी तलाश करूं या बयान करूं जो बुनियादी तौर पे उस डेटा की सिफ्त नहीं है, बल्कि वो मेरी प्री कंसेप्शंस हैं। एज ए रिसर्चर वो मेरे अंदर मौजूद, पहले से मौजूद कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो उस डेटे को वो माने दे रही हैं जो असल में उस डेटे में मौजूद नहीं होते, जो मेरी बायसेस कहलाएंगी। यानी मैं डेटे को देखे बग़ैर वो चीज़ें पहले से अपने अंदर मौजूद रखता हूँ और बयान करता हूँ। कंफर्मेबिलिटी से मुराद ये है कि मैं इस बात को इंश्योर करूँ कि मेरी बायसेस मेरी इंटरप्रिटेशन ऑफ डेटा को इन्फ्लुएंस नहीं करती। ऐसा करने का तरीका इसमें यूँ होता है कि आप रिफ्लेक्सिविटी एक तरीका है कि आप बार बार आप उस डेटा को मल्टीपल टाइम्स इंटरप्रेट करें और मुख्तलिफ एंगल से अपने तौर पे देखें, उससे पहले कि आप उसकी कोई हतमी इंटरप्रिटेशन लिख रहे हो। आज मैंने बैठ के किसी डेटा से कुछ मीनिंग ड्रॉ किए, एनालिसिस किया, तो मैं उसको वहीं छोड़ूं और दोबारा आके देखूं और इस बात का एहतमाम करूं कि मैं ख़ुद से जानता हूं कि मेरी बायसेस क्या है, और मैं फिर उन बायसेस को एड्रेस करता हूं। मैं अपने पर्सपेक्टिव्स को, अपने डेटा को मल्टीपल पर्सपेक्टिव से सोचता हूं ताकि वो मेरी बायसेस के बियॉन्ड चला जाए, वो उसको इन्फ्लुएंस ना कर सके। जब आप इस प्रोसेस से गुज़रते हैं तो आप कहते हैं कि मैं कंफर्मेबिलिटी को इंश्योर कर रहा हूँ, और अगर ये करेक्टरिस्टिक्स इंश्योर कर लिया जाए तो डेटे की आपकी वैलिडिटी जो है वो बेहतर हो जाती है।
इसी तरह इसमें डेटा एनालिसिस का रिगरस होना भी ज़रूरी है। अच्छा, इससे कतन ये मुराद नहीं है कि जो दूसरे एनालिसिस होते हैं वो रिगरस नहीं होते अपनी नेचर में। ख़ास तौर पे क्वांटिटेटिव जो डेटा है उसका एनालिसिस रिगरस नहीं होता, ऐसा नहीं है, वो भी रिगरस हैं, लेकिन उसके प्रोसीजर्स इतने वेल एस्टेब्लिश्ड हैं कि उसके अंदर मैं चाहूँ भी तो मेरी बायसेस असरअंदाज नहीं होती। उसके मैकेनिज़्म में ये बात मौजूद है कि कोई चाहेगा बायस्ड होना भी तो वो मैकेनिज़्म उसको बायस्ड नहीं होने देता। Qualitative एनालिसिस में बायस्ड होने के इम्कानात ज़्यादा हैं, गुंजाइश स्पेस ज़्यादा है, क्योंकि इसकी नौइयत इस तरह की है। लिहाजा यहाँ जब हम कहते हैं कि उसका डेटा एनालिसिस रिगरस करना चाहिए तो इसका मतलब ये होता है आप कोडिंग प्रोसीजर्स को वेल ले डाउन करिए, आप उसके थीमेटिक जो एनालिसिस है थीम्स के ड्रॉ करने का मैकेनिज़्म दुरुस्त करिए, ताकि इन प्रोसीजर्स के अंदर ये गुंजाइश पैदा हो जाए कि आप इसके अंदर किसी तरह की बायसनेस इसका हिस्सा ना बन सके। ट्रांसपेरेंसी का फीचर इस्टेब्लिश करने के लिए ज़रूरी है कि आप अपने प्रोसेसेस को मल्टीपल टाइम सोचें करने से पहले और फिर उसको मल्टीपल एंगल से करने की कोशिश करें, ताकि आप चाहें भी कि उसकी वो इंटरप्रिटेशंस आएँ जो बायस्ड हैं तो वो ना आ सके। रिगर से मुराद आप ये कह लीजिए कि उसको उसकी तमाम पॉसिबिलिटीज़ के साथ एनालाइज करना है, ताकि जब आप उसकी फाइंडिंग्स लिखें तो वो फाइंडिंग्स डायरेक्टली उसी फिनोमेना को एड्रेस करती हूँ जिस फिनोमेना के मुतल्लिक वो डाटा लिया गया था, ना कि किसी और फीचर की वजह से इफ़ेक्ट होती हूँ। इसी तरह Qualitative Data की वैलिडिटी को इंश्योर करना हो तो एक और बड़ा ही अहम नुक्ता जो है वो सैचुरेशन है। आप इंफॉर्मेशन इतनी इकट्ठी कर लीजिए कि अब जब आप किसी भी उससे मुतल्लिक नई इंफॉर्मेशन को तलाश करने निकलें तो वो आपके पास पहले से मौजूद हो, उसका सोर्स आपके पास ऑलरेडी आपकी लिस्टेड चीज़ों में पाया जाता हो। सैचुरेट हो जाने से मुराद ये है कि जब आप उसमें से थीम्स इमर्ज कर रहे हो, आप इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर रहे हो, नई इंफॉर्मेशन, तो आप देखें कि जब भी आप कोई नई इंफॉर्मेशन ढूंढने निकले हैं उससे मुतल्लिक, अपने प्रॉब्लम से मुतल्लिक, तो वो इंफॉर्मेशन आपके पास ऑलरेडी पहले से कलेक्टेड है। जब सोर्सेज अपने आप को रिपीट करना शुरू कर देते हैं तो हम कहते हैं कि सैचुरेशन पॉइंट आ गया है। सैचुरेशन पॉइंट ये इंश्योर करता है कि अब इस चीज़ से मुतल्लिक और कोई पर्सपेक्टिव नहीं बचा इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने का। इसको ऑब्वियसली हत्तुल इम्कान इसकी कोशिश की जा सकती है कि ऐसा हो, लेकिन आप कभी इसको सौ फ़ीसद इंश्योर कर सकेंगे ये पॉसिबल नहीं है। किसी भी डेटा सेट का कॉम्प्रिहेंसिव होना।
बड़ी अच्छी सिफ्त है, इसके तरफ आप कोशिश कर सकते हैं, लेकिन इसको हंड्रेड परसेंट अचीव करना शायद मुमकिन ना हो। आप थ्योरेटिकली ये कह सकते हैं कि आपने बहुत सारे सारे पर्सपेक्टिव ले लिए, हर तरह की इंफॉर्मेशन ले ली, लेकिन ज़रूरी नहीं कि ऐसा हो भी रहा हो। लेकिन इसके करीब तरीन पहुंचना इटसेल्फ भी डाटे के वैलिड होने को इंश्योर करता है। सैचुरेशन पॉइंट जब रीच कर लें, आप सैचुरेशन पॉइंट पे पहुंच जाएं, तो ये बेसिकली आपके डाटा की क्रेडिबिलिटी को या वैलिडिटी ऑफ फाइंडिंग्स को इंश्योर करता है कि ये अब वैलिड है, यानी ये उस चीज़ से मुतल्लिक जिसके बारे में रिसर्च कर रहे थे उस चीज़ के मुतल्लिक तमाम पॉसिबल पर्सपेक्टिव्स जो हैं उनसे हासिल, मुमकिन तौर पे हासिल की जाने वाली इंफॉर्मेशन आपने हासिल कर ली है। जब आपके डेटा में ये सिफ्त आ जाए, हम इस बात का इम्कान बढ़ जाता है कि ये एक वैलिड डेटा कहलाएगा।